बिल्हौर विधानसभा सीट से बसपा प्रत्याशी Madhu Gautam ने सहयोगी सुमित अवस्थी से खास बातचीत की। कहा कि बिल्हौर की जनता ठगी का शिकार हुई। अन्य दलों के नेताओं ने अपने सियासी फायदे के लिए जनता का इस्तेमाल किया। शिक्षा, बेरोजगारी, स्वास्थ्य समेत कई मसलों पर काम करने की प्राथमिकताएं बताई।
उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव को लेकर अगर माहौल की बात करें तो लगातार प्रत्याशियों के ताबड़तोड़ जो है दौरे लगातार अपनी अपनी विधानसभा में लगे हुए हैं। कई बड़े नेता भी इस समय उत्तर प्रदेश की राजनीति में लगातार पूरी ताकत झोंके हुए हैं और इस समय हम मौजूद हैं कानपुर की बिल्हौर विधानसभा सीट की बसपा प्रत्याशी Madhu Gautam जी के पास। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह का अगर बात करें चुनाव का तो 20 तारीख को मतदान है, बेहद कम समय रह गया है। सबसे बड़ी बात करें तो जिन मुद्दों पर आप चुनाव लड़ रही हैं उसमें जनता का कैसा समर्थन आपको मिला?
जनता का पूरा समर्थन मिल रहा है मुझे और सर्व समाज के लोग हमारे साथ हैं।
अगर बात करें जिस तरीके से कि काफ़ी कम समय रह गया है, तीसरे चरण का मतदान 20 तारीख को है कानपुर में, तो जिस तरीके से अगर बात करें कि आप यहीं से बिलोंग करती हैं, यहीं रहती हैं, लगातार ये दावे किए जाते हैं, बहुत से ऐसे प्रत्याशी हैं जो बाहर से भी बिल्हौर विधानसभा में, लेकिन इस समय सभी लोग दावा कर रहे हैं कि हम यहीं रहते हैं। आप किस तरीके से अगर जीतती हैं तो किस तरह से बिल्हौर विधानसभा का विकास कराएंगे?
मैं यहाँ की चीतामऊ की बहू हूँ, बिल्हौर विधानसभा की, और बहुत जहाँ जहाँ मैं जाती हूँ सब मुझे अपनी बेटी समझ के, बहू समझ के सब लोग साथ में जुड़ रहे हैं, आशीर्वाद भी दे रहे हैं। और मैंने उनसे वादा भी किया है कि अगर मैं विधायक बनती हूँ तो जो उनके काम हैं वो सारे किए जाएंगे।
किस तरह के काम करेंगे आप अगर जीत जाते हैं?
सड़कें बहुत ज़्यादा टूटी फूटी हैं गाँवों में और पानी भी की समस्या ज़्यादा है। पशु हैं जो वो सारा जो है उनका अनाज खा जाते हैं, फसल खा जाते हैं। हमारे किसान भाई सब बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि पूरी पूरी रात जाग के जो है वो रखवाली करते हैं, तो उनके लिए भी जो है पशुओं के लिए जो है गौशाला बनाए जाएंगे।
अगर बात करें इसे कानपुर की जो बिल्हौर विधानसभा है वो कानपुर से काफ़ी आउटर है, तो किस तरह की विकास से किस तरह से उपेक्षा हुई है इस विधानसभा की, यहाँ की जनता की? सबसे मूलभूत जो समस्याएं हैं जो आज तक यहाँ पर नहीं हुई हैं, दशकों से लोग उस समस्या से जूझ रहे हैं, सबसे पहले प्राथमिकता प्राथमिकता में किस तरह की समस्याएं हैं जिनको लेकर के आप कदम उठाएंगे?
बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। बच्चे तो पढ़े लिखे हैं लेकिन सरकार कोई रोज़गार नहीं दे रही है, तो अगर बहन जी की सरकार आती है तो रोज़गार भी दिया जाएगा। और स्कूल कॉलेज जैसे बंद बहुत कम है, वो भी बनवाए जाएंगे। और जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उनके लिए पुरानी पेंशन वापस ला के बहन जी वादा किए हैं कि पुरानी पेंशन वापस आएंगी।
यहाँ की जनता से क्या कहना चाहेंगे आप, क्योंकि 20 तारीख को मतदान है, क्या मैसेज मतलब जनता के लिए आपका, आपकी तरफ से?
मैं सारी बिल्हौर विधानसभा और पूरे उत्तर प्रदेश की विधान मतलब सभा से बोलना चाहती हूँ, जनता से बोलना चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा बहुमत दे के बहन जी की सरकार बनाएं और हाथी वाला बटन दबाएं।
तो आपने देखा किस तरीके से लगातार जो बिल्हौर की जो बसपा प्रत्याशी Madhu Gautam है, इनका साफ तौर पर कहना है कि पिछले एक दशक से बिल्हौर विधानसभा का जो विकास नहीं हुआ है, निश्चित तौर पर जो उपेक्षा यहाँ की जनता के साथ हुई है, अगर वो जीती हैं तो निश्चित तौर पर जो मूलभूत ज्वलंत जो मुद्दे हैं उन पर सबसे पहले काम करेंगी। कानपुर से मोहित गुप्ता के साथ Sumit Awasthi, first India news.